ये देखिए मेरा कोफ्ता मसाला पूरी तरह से तैयार हो गया है और खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रहा है। नमस्कार दोस्तों, तो आज मैं शेयर कर रहा हूँ लौकी के बहुत ही सॉफ्ट कोफ्ते की recipe जो मुंह में जाते ही घुल जाए। तो आप भी इसी स्टेप को फॉलो करके लौकी का कोफ्ते बनाएं और पूरे परिवार के साथ खाएं। तो देखिए मैं लौकी ले लिया हूँ और देखिए मैं जो लौकी लिया हूँ उसका बीज अभी बराबर नहीं आया है, बीज बहुत छोटा-छोटा है। तो हमें कोफ्ता के लिए इसी तरह का लौकी लेना है, जो हार्ड हो जाता है उसका आप कोफ्ता अगर बनाते हैं तो वो अच्छा नहीं बनेगा और खाने में भी मज़ा नहीं आएगा। इसलिए जो मैं लौकी लिया हूँ उसका बीज देखिए बहुत छोटा-छोटा है, तो इसका कोफ्ता भी बहुत सॉफ्ट बनेगा और खाने में बहुत मज़ा आएगा। तो देखिए मैं इसे छील के और अच्छी तरह वॉश कर लिया हूँ और इसे क्या करना है, कद्दूकस कर लेना है। तो चलिए सबसे पहले मैं लौकी को कद्दूकस कर लेता हूँ। तो देखिए फाइनली मैं लौकी को कद्दूकस कर लिया हूँ। ये देखिए कितना अच्छा मैं कद्दूकस कर लिया हूँ। तो अब क्या करना है, लौकी का जो घिसा हुआ है इसका पानी निकालना है। अगर इसी में आप बेसन डाल देते हो तो बेसन आपका ज़्यादा लगेगा और खाने में पूरा बेसन का टेस्ट आएगा, ऐसा लगेगा कि बेसन का ही कोफ्ता खा रहा हूँ। तो चलिए इसे हम अच्छी तरह पानी निकालना है। तो क्या करना है, ऐसे अगर हाथ से आप पानी निकालेंगे तो इसका पानी अच्छी तरह निकलता नहीं है। तो हम कैसे पानी निकालेंगे चलिए देखते हैं। तो लौकी का पानी निकालने के लिए क्या करना है, सबसे पहले बॉल या कोई सा भी खाली बर्तन ले लेना है और एक कॉटन ले लेना है। कॉटन से क्या होगा, लौकी का पानी अच्छी तरह निकलेगा और कोफ्ते जो बनेंगे वो अच्छा बनेगा, क्योंकि इसमें बेसन बहुत कम लगेगा। तो सारे लौकी का घिसा हुआ है वो एक कॉटन पे डाल लेना है इसे, और इसे इसे फोल्ड करके इसे अच्छी तरह ऐसा घुमा घुमा के दबा लें। देखिए कितना पानी निकल रहा है। देखिए अगर आप हाथ से निकालेंगे तो इसका सारा पानी नहीं निकलता है और उसमें क्या होता है, आपको बेसन ज़्यादा लगेगा और कोफ्ते खाने में टेस्टी नहीं लगेगा, बेसन का टेस्ट आएगा। तो आप भी इसी स्टेप को फॉलो ज़रूर करें। तो ये पानी को क्या करना है, फेंक देना है, ये यूज नहीं करना है। और दूसरी बर्तन में लौकी का घिसा हुआ है उसे निकाल लेना है। तो ये देखिए कितना ड्राई हो गया है, थोड़ा भी इसमें पानी नहीं है। तो अब इसमें क्या करना है, मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देता हूँ। आप चाहे तो प्याज नहीं भी डाल सकते हैं, मैं टेस्ट के लिए प्याज डाल रहा हूँ। अगर आप बारीक प्याज काट के अगर कोफ्ते में डाल रहे हैं तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और साथ में लहसुन और दो चार मिर्ची लिया था मैं कूट के, हरा धनिया, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच गरम मसाला। अगर आपके पास अजवाइन है तो डालें और नहीं है तो ज़रूर ला के डालें, क्योंकि अगर आप कोफ्ते में अजवाइन डालते हैं तो फ्लेवर बहुत ज़्यादा निकल के आता है।
तो थोड़ा सा अजवाइन लेने का और ऐसा घिस के फेंक के मारने का। और मैं ले लिया हूँ बेसन आधा कप, तो इसमें मैं सारे नहीं डालने वाला हूँ। ये देखिए मैं चम्मच की मदद से जितना लगेगा उतना मिक्स करते जाऊँगा और डालते जाऊँगा, नहीं तो अगर एक साथ में मैं डाला तो हो सकता है ज़्यादा पड़ जाए तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। जितना हमें बेंडिंग के लिए लगेगा उतना ही हम डालेंगे। तो पहले हम तीन छोटी चम्मच डाल रहे हैं इसमें, और इसमें नमक अभी नहीं डालना है। अगर आप कोफ्ते को फ्राई करें उस टाइम नमक डालें, नहीं तो क्या होगा, नमक पानी छोड़ देता है तो आपका कोफ्ता बराबर बनेगा नहीं, टूटने लगेगा। तो इसे हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तो ये देखिए मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लिया हूँ, आपको भी इसी तरह अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए मेरा कोफ्ता परफेक्ट तैयार हो रहा है। तो चलिए पहले मैं तेल गरम कर लेता हूँ, और मैं नमक अभी भी नहीं डाला हूँ। मैं फ्राई करते टाइम में नमक डालूँगा, क्योंकि अगर मैं नमक अभी डाल दिया तो जब तक मेरा तेल गर्म होगा तब तक ये और ज़्यादा पानी छोड़ देगा और कोफ्ता बराबर बनेगा नहीं। तो चलिए सबसे पहले मैं कोफ्ता फ्राई करने के लिए तेल गरम कर लेता हूँ। तो देखिए मेरा तेल थोड़ा सा गर्म हो गया है, थोड़ा और होगा। तो चलिए जब तक मैं नमक डाल के मिक्स कर लेता हूँ। तो नमक स्वाद अनुसार डाल देना है और अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। तो मेरा तेल गर्म हो गया है और देखिए थोड़ा थोड़ा लेना है और इस तरह का गोली बना के डालते जाना है। अगर आपको ना जमे तो कोफ्ते पहले तैयार कर लें, उसके बाद तेल गरम करें और तेल में कोफ्ते को आराम से डालें अपने सेफ्टी से। तो चलिए मैं एक एक करके सारे कोफ्ते डाल देता हूँ। तो देखिए मैं सारे कोफ्ते डाल दिया हूँ। अगर आपको लगे कि मेरा तेल ज़्यादा हीट हो गया है तो गैस फ्लेम मीडियम कर लें। चलिए मैं गैस फ्लेम मीडियम कर लेता हूँ। और मीडियम करने से क्या होगा, अगर कोफ्ता धीरे धीरे पकेगा तो अंदर तक पकेगा। तो कोफ्ते को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। और इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक देखें, एक भी स्टेप मिस ना करें, नहीं तो आपका कोफ्ता हो सकता है टूट जाए, बिखर जाए। आप कमेंट करोगे कि आपका ट्रिक गलत था, तो इसलिए वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक देखें, एक भी स्टेप मिस ना करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सिलेक्ट कर ले और वीडियो को एक लाइक कर दे। और अगर थोड़ा थोड़ा लगे कि पक गया है तो देखिए इस तरह थोड़ा कढ़ाई को मूव करना है आराम से, तो कोफ्ता अपने आप घूम जाएगा चारों साइड। तो चलिए हम कोफ्ते को गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेते हैं। तो जैसे आपको लगे कि कोफ्ता नीचे से पक गया है तो एक चम्मच की मदद से कोफ्ते को उलट पुलट कर दे। दोस्तों ज़िंदगी में उलट पुलट तो होते रहता है, तो क्यों ना हम कोफ्ते को भी उलट पुलट कर दें। तो चलिए जब तक मेरा कोफ्ता फ्राई हो रहा है मैं कोफ्ते का ग्रेवी के लिए प्याज को पीस लेता हूँ। तो देखिए मैं दो मीडियम साइज प्याज लिया हूँ। तो प्याज को फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा ही रखना है थोड़ा। और मैं ले लिया हूँ दो मीडियम साइज टमाटो। टमाटो अलग पीसना है तो मैं इसमें थोड़ा सा धनिया का डंठल दिया हूँ। आप इसमें पत्ता भी डाल सकते हैं, लेकिन डंठल से जो खुशबू और टेस्ट आता है वो पत्ते से ज़्यादा आता है। और मैं ये ले लिया हूँ आधा इंच अदरक और सात से आठ लहसुन का कलियाँ छिलके, तो इसे फाइन पेस्ट बनाना है। तो देखिए मेरा कोफ्ता गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए कितना खूबसूरत देखने में लग रहा है। और ये जो मेरा बाकी का बचा था उससे भी हम बना लेते हैं। तो चलिए इसे भी हम गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए मैं दोबारा जो डाला था वो भी मेरा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब मैं इसे भी निकाल लेता हूँ। तो देखिए मेरे सारे कोफ्ते तैयार हो गया है। तो चलिए अब मैं कोफ्ते का ग्रेवी बना लेता हूँ। मैं तेल को गर्म कर लिया हूँ और अक्खे मसाले में ले लिया हूँ दो लाल मिर्ची और एक तेज़ पत्ता बड़ा था उसे मैं तोड़ लिया हूँ, दो दालचीनी छोटा है और चार लौंग, तीन हरी इलायची और थोड़ा सा साबुत जीरा। तो चलिए मैं इसमें डाल देता हूँ सारे। मिर्ची मैं अभी नहीं डालूँगा। तो जैसे मेरा जीरा फटने लगे तो मैं मिर्ची डाल दूँगा। अगर पहले मिर्ची डाल देता तो मिर्ची काला हो जाता। और ये देखिए मैं प्याज को पीस लिया था, ज़्यादा बारीक मैं नहीं किया हूँ। तो प्याज को हम अच्छी तरह भून लेंगे। तो देखिए मैं प्याज को अच्छी तरह से भून लिया हूँ। गैस फ्लेम में स्लो कर देता हूँ और एक छोटी चम्मच में बेसन डाल देता हूँ और इससे भी थोड़ा भून लेना है। इससे क्या होगा, ग्रेवी बहुत क्रीमी टाइप का बनेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो बेसन को मैं थोड़ा भून लिया हूँ, इसमें थोड़ा सा पानी डाल देना है जो मेरा मसाला जले ना। और इसमें अब मसाला ऐड कर देना है। मिर्ची पाउडर एक छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच और थोड़ा सा जीरा पाउडर। और मसाले को भी दो से तीन मिनट भून लेना है। तो दो से तीन मिनट मसाले को मैं भून लिया हूँ और अब मैं डाल देता हूँ। देखिए दो मीडियम साइज़ में टमाटो लिया था, इसमें लहसुन अदरक सब डाल के फाइन पेस्ट बना लिया था। साथ में डाल देता हूँ नमक स्वाद अनुसार। नमक कम ही रखना है इसमें, क्योंकि मैं कोफ्ते में भी नमक डाल चुका हूँ। तो मैं टमाटर और मसाले को अच्छी तरह भून लूँगा जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। तो चलिए अच्छी तरह मैं भून लेता हूँ। तो मैं ग्रेवी को तीन से चार मिनट भून लिया हूँ और गैस फ्लेम स्लो ही रखना है और इसे दो मिनट के लिए ग्रेवी को ढक देना है। तो दो मिनट हो गया है और देखिए ग्रेवी तेल छोड़ने लगा है। तो एक मिनट और हम भून लेते हैं इसे। तो एक मिनट हो गया है। चलिए अब मैं इसमें पानी डाल देता हूँ। पानी आप अपने हिसाब से डालें, इसमें ज़्यादा पानी ना डालें। अगर ज़्यादा पतला आप ग्रेवी कर देंगे तो खाने में इतना मज़ा नहीं आएगा। तो देखिए मैं पानी डाल के ग्रेवी को अच्छी तरह मिला लिया हूँ और अब मैं इसमें डाल देता हूँ आधा चम्मच किचन किंग मसाला और धनिया पत्ता और इसे थोड़ा चला लेंगे और दो मिनट के लिए ढक देंगे और गैस फ्लेम फास्ट कर देंगे जब तक ग्रेवी में उबाल ना आ जाए। तो दो मिनट हो गया है और ग्रेवी में भी उबाल आ गया है। देखिए मेरा ग्रेवी कितना क्रीमी बना है और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। मैं इसे और थोड़ा सुखाने वाला हूँ। अगर आप चाहे तो इतना ग्रेवी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा और सुखाऊंगा। तो चलिए अब मैं इसमें कोफ्ता डाल देता हूँ।
इसे ज़्यादा चलाना नहीं है, नहीं तो कोफ्ता टूट सकता है। और गैस फ्लेम स्लो करके और दो मिनट के लिए ढक देना है। इससे क्या होगा, ग्रेवी का और मसाले का जो फ्लेवर है वो कोफ्ते में अंदर तक जाएगा और खाने में मज़ा आएगा। तो दोस्तों दो से तीन मिनट हो गया है। तो ये देखिए मेरा कोफ्ता मसाला पूरी तरह से तैयार हो गया है और खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आ रहा है। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, यूट्यूब, इंस्टाग्राम पे।